देखे इस सार के कोशन आते हैं इस सार के कोशन आते हैं जहां पे चार संटेंस लिखा रहेगा आपको यहां पे अरेंज करने होंगे ABCD के format में जो भी हो ठीक है एक sequence यहां पर दिया जागा कि किसकी sequence में कौन-कौन से sentence आएंगे खेर यहां पर सबसे पहले ABCD वाला नहीं यहां पर indirect और dialect जहां पर मैंने बताया था कि दियालेक्ट और indirect से question आते हैं तो दीक इक question का क्या level आता है जैसे कि आप देखने जोन से वेन आयम बोर्ड आई कुख अब यहां पर डायलेक्ट और अशर करेंगे दो से करेंगे दो से करेंगे दो से करने में आजर कर लेंगे यहां पर जाएगा जैसे यहां पर प्रेजेंट में यह पास्ट में बदल जाएगा तो देखिए फर्स्ट ऑप्सन में इस होगा नहीं थर्ड में देखिए इस होगा नहीं और लास्ट के अगर बात करें तो यहां पर आई एम है ठीक है तो यहां पर प्रेजेंट की बात हो रही है तो प्रेजेंट की बात अगर होगा तो उसक檢़ होगा पास्ट में होजाएगा ठीके पास्ट वाइले में चेंज ओगा तो यह Sicher account यहांपर क्या है I am born और उसके बाद I cooked तो यहां प्रेजेर्डे प्रसेड्ट indefinite में तो क्या होजाएगा पास्ट definite में हो जाएगा तो यहां he was bored हो गया यह तो होगा नहीं passive format भी चला गया होगा नहीं अब बचा किया he cooked तो आपका यह वाला answer हो जाएगा second वाला आपका answer हो जाएगा और when I am bored के जहाँ पे I का क्या हो जाएगा he हो जाएगा ठीक है I का जो होगा first person क्या हो जाएगा यहां पर subject का अनुसार जाता है he हो जाएगा और he इसाथ क्या आएगा जब हम इसका past बनाएंगे he was हो जाएगा he was bored चुक्या पर passive format में था इसलिए यहां पर passive format में रहनें लेकिन यहां past में change कर देंगी ही वाज बोर्ड और ही कुट ठीक है चलिए अब इसे तो और भी कोश्चन देखते हैं फड़ा फड़ा अब क्या है बाई डाइक्ट इन डारिक हो गया पैसिव वाला देख लाते हैं तो एक्टव पैसिव कैसा रहाता है अभी देख लिजिए देर एमोशनली इंटेंस को ला कुट कुल आए घार इस अंतर्ड पढ़ा आप आप प्ड़ते तो सब्सक्राइब बनाते हैं और इसके बनाते प्रकंवर मेये चैनल चैनल में चया है आप गός होगा नहीं जरौ यहां पर वाज तो है ही नहीं यह भी अलिम्याट हो गया मुझे वाज वला दिग यह आंसर फिर्स्ट वाला हो गया ठीक है चली अब यहाँ पर आते जंबल ठीक है जिसे कहते हैं आपको जो यहाँ पे विचार जंबल पिक दब ओप्शन और यहां पे चार्ट संटेंस देगे, इनको एक और उसमें सजा रहा है, चार्ट संटेंस यह हैं, उसको और उसमें सद रहा है, इसे भी आप ट्रेक से कर पाएंगे, ठीक है, within second, ठीक है, आप 10 सेकंड में इसे कर पाएंगे, छिफ फशिव 10 सेकंड में, अगर आपको part of a speech के अच्छी knowledge हो ठीक, आप अगर reading skill ठीक हो आपकी है ना, चले सबसे पहले इस trick में धूलना क्या है कि हमें सबसे पहले sentence अप परते तो B वाले option में देखिए but से sentence कभी start होता नहीं eliminate हो गया he had हो सकता है they all हो सकता है लेकिन हमने क्या पताया पहले sentence कभी भी start होता है तो पहले एक noun होता है, उसके बाद यहां पर pronoun होता है, noun फिर pronoun तो यह तो pronoun है न दोनों और B वाला तो already नहीं होना है तो my brother, यहां पर my brother जो है, यह आपका हो जाता है noun, ठीक है, my brother हो जाता है noun, ठीक है, तो my brother was my brother यहां पर है, इसके लिए क्या आएगा pronoun, दे तो कभी नहीं आएगा my brother, C यहां पर पता चार रहा है और वास से पता चार रहा है कि singular है, singular के लिए हमें क्या चाहिए एक singular ही यहां पर होना चाहिए यह दे तो plural हो गया, हमें singular चाहिए, singular subject है यहां पर pronoun भी होना चाहिए, वो singular के format में होना चाहिए, तो my brother के लिए pronoun क्या आएगा दे तो आएगा नहीं, बलकि he आएगा तो A के बाद C होगा, तो A के बाद C इसमें नहीं है, एके बाद C इसमें नहीं, दो तो और eliminate कर गए, A, C के बाद अगर हम A, C के बाद देख लेते हैं, तो अब वो गड़ा है कि इसके बाद क्या आएगा नहीं वाला है तो देखें, जब third sentence परते C वाला है कि he had heard a great deal about it from his friends friends क्या यहां पर plural है friends क्या यहां पर plural है और इस plural के लिए हमें क्या चाहिए एक plural यहां पर प्रोलाउन चाहिए, जो कि दे है तो दे फिर आएगा डी वाला उप्शन में और जो बच गया, वो आपका automatically last में आता है, A, C, D, B भी third वाला आपका answer होगा, है न, चले फिल आते हैं जड़ा देखते हैं इसमें क्या है भाई हाँ, grammatical error वाला question है, ठीक है, grammatical error वाला question है, तो आइए इसमें क्या यहां पर गलत है या क्या यहां पर improve किया जा सकता है a number of points of resemblance between the Australian and Dravidian languages is discovered despite the fact that the home of the two races are so far apart अब देए, जैसे sentence परते हैं यहां पर a number of दिखा, a number of दिखा, और मैं ने क्या rule बताया कि भाई, a number of के साथ जो verb होगा जो verb होगा, क्या होगा? plural होगा, अब verb जब plural होगा, तो यहां पर देख सकते हैं sentence में is लिखा हुआ है, तो is तो होगा नहीं, हमें क्या करना था? आल, तो समझ में आया कि पुछा गया, जो से comprehensive, एक एक एंट्रोनेम देर चीज़ागा, चार आप्सन होगे comprehensive का मतलब होता क्या है वैसे, comprehensive का मतलब होता है, एक विस्तरत या व्यापक क्या होता है? विस्तित विस्तरत, या फिर इसको कहते है वियापक कह सकते है या फिर बहुत बड़े अस्तर पे कह सकते है इसकी बहुत बड़े च्छत्मे कह सकते है अब इसका opposite पुछा गया है तो opposite जो होगा, comprehensive का होगा विस्तरत या वियापक का होगा opposite, restricted restricted का मतलब यहाँ पे हो जागा यहाँ पे limited, ठीक है? ग्लोवल वार्मिंग और जोन होल यू निट साइंस संटेंस पने से पता चला कि यह क्या है बही present में तो present वाले में present indefinite का है तो present indefinite वाले हमें क्या चाहिए हमें एक चाहिए, is चाहिए ठीक है, is चाहिए, am चाहिए या फिर आर तो चाहिए संटेंस में शिक करते है has been आगया, होगा नहीं ठीक है? चुकि यहाँ पे present indefinite तो सिर्फ हमें is चाहिए is being नहीं चाहिए था, हटा देंगे was बिलकुल नहीं चाहिए था आटमेटिक आपका first answer हो जाएगा ठीक है? यहाँ पे is आया है ना? चले नेस्ट क्या भई? नेस्ट है कि select the correct passive form given sentence फिर से एक passive question लेते और इसे भी truck से करेंगे यहाँ पे trick कौन से use करने वाले भई? देख लिए आट से शुरू है और new master से sentence शुरू होगा ठीक? और चुकि यहाँ पे last में question mark तो भाई question mark तो इंट्रोगेटिव में जैसे sentence इंट्रोगेटिव ही में रहेगा तो और master के साथ जो होगा आर तो कभी आएगा ने क्योंकि यह similar है तो similar के लिए हम इस ही लगाएंगे तो हमें क्या चाहिए था? इस लगाएंगे अगर इस एम आर है तो यहां पर third वाले में देखते हैं तो इस इस भी सूरूई और being है third number option आपका होगा ठीक है? क्योंकि last वाले में देखते हैं तो वह ज़्याजा था जो कि चाहिए था नहीं लेस्ट है एक और यहां से देखते हैं अब यहां पर synonym देखेंगे जो कि last year पुछा गया था इस synonym ठीक है? prohibition का मतलब आपको से पुछा गया था ठीक है? prohibition का मतलब होता है निशेद या रोग अब इसका जो sign होगा वो होगा exclusion exclusion का मतलब होता है वाहिसकार या निशेद ठीक? चलिए अब इसको मैं ट्रिक से बता दूँगा ठीक है? दो सेकंड में आप इसे कर पाएंगे देखेंगे barking of the wrong tree अब मैं जो sentence पर आप barking of the dog wrong tree इससे related कोई भी sentence में वो चीज़ आएगा निए जैसे barking से पता चलता है कि dog करता है तो dog अगर इसमें आगिया तो यह eliminate कर गया ठीक है? ट्री है ट्री से ट्री वाला बिलकुल नहीं होगा ठीक? अब देखेंगे barking of the wrong tree अब रॉंग ट्री पर भूकना मैं इसके कोई रॉंग ट्री है और उसमें बार करना भूकना एक तरह से कह सकते हैं कि जो चीज है नहीं उस पर वो काम कर रहा है ठीक है? मैं इसके गल्ट चीज के पीछे भागना मैं इसकी chasing a false trail ठीक है? chasing a false trail इसका correct answer होगा ठीक? misunderstanding the origin of the problem भीन को नहीं होगा यहां पर बात हो रहता है barking of the wrong tree चले आपको जानने बहुत जरूरी है, जैसे देख लिए यहां पर क्या रहो, we have so money to do and so little time, time है, time uncountable है, uncountable के साथ तो यहां पर little ठीक है, तो भाई, many तो बिल्कुल नहीं होगा, time के लिए हम क्या use करते हैं, much का use करते हैं, तो हमें second वाला option है, होगा correct answer, आगे देखते हैं, और स ask her husband, why have you been avoiding me since yesterday, सबसे पहले है, तो इसका आप change करना होगा, trick यह कहता है, कि पूरा sentence पढ़ने से अच्छा कि यह yesterday को आप change करना होगा, yesterday का होता है, previous day, यह होगा नहीं, अब बजगा प्रिवेस, अब तीन आपके पास और बजगे, elimination की बात हो रही थी, ठीक है, elimination की बार बात हो रही थी, अब क्या चीज़, यहां पर और क्या क्या changes हो सकता है, अब वहां पर आके देखते हैं, फट आफट, इससे Mary ask her husband, ठीक है, तो उसके बाद है, why have you been avoiding, अब देख लिजए, direct or in that, में क्या होगा, यहां पर, why have you been की जगा पे, आप क्या challenge करना होगा, present, यहां पर क्या है, present perfect में है, present perfect, continuous tense में है, तो इसका change क्या हो जाता है, past perfect continuous में, मिसकी have का head हो जाएगा, head ढूनेंगे कहां पे है, first वाले में, head है नहीं, second वाले में है, third वाले में, और fourth वाले में, head है नहीं, तो यह भी eliminate हो गया, अब head है, ठीक है, head भी है, अब इसके बा हो गया था, और head हो यहां था नहीं, eliminate हो गया, तो मिसकी third, 3 आपका, 4 option में से, 3 eliminate कर गया, 3 eliminate कर गया, एक तो यहां पर study के कारण यह eliminate कर गया, head है, यहां था नहीं, eliminate कर गया, बच यह third number option, click कर के आगे बर जाएंगे, यहां पिर पूछा गया, synonyms का question है था, पिछले बार द ना करना ठीक है? चले सवाल नम्र आते हैं distribution पर इसमें के आता बाए फिरसे एक question देखते है idiom वाला idiom वाला question देखते है तो दहए idiom वाला question पर आते हैं तो कैसे इसको solve करेंगे? Straight from the horse mouth Straight from the horse mouth की बात कहा गया है तो कहाँ कौन सा होगा गेट information for a popular television channel बिल्कुल नहीं believe someone who is very confident बिल्कुल नहीं या hear something from someone who has many followers on social media नहीं बलकि hear something from someone who has direct और personal knowledge की बात हुड़ी थी ठीक है a straight from the horse mouth इसकी second number वाला यहां पर आपका option होगा hear something from someone who has direct और personal knowledge की बात हुड़ी थी आपका कहने का मतलब यहां पर जो चीद आप सुने वो कहां से आ रहा है बैए एक that source से आ रहा है ठीक है ना कि कोई social media वाले source से आ रहा है ना कोई television challenge से आ रहा है या खुद के self confidence है बिल्कुल नहीं ठीक चले अब देखिए इस सार के close test नहीं था यह comprehensive था ठीक है मैंने आपको भी बताया था comprehensive इस सार के पूछे जाते है comprehensive जो कि यहां पर दस मास्के रहेंगे और यह feeler बेस्ट रहेंगे ठीक है यह feeler बेस्ट रहेंगे तो इस तरह के question भी आपको exam देखने को बन सकता है तो आप इस पर आपको work करने परेंगे अब इसको इसको आप कैसे ठीक कर पाएंगे आपको पहले कि आपको part of a speech के अच्छी knowledge होने चाहिए थोरे word power अच्छे होने चाहिए और reading a screen में जो कि आपको daily passage आप करते रहें Roz갈 के सर्फी में में जू पहले है यह आपको पताना है यह की का सब्हुत होने प्रेंगे ज़रेंगे धुआवटति इस ठीक करते है तो यह चीज यहां पर option में आगा, second number option आप इसे fill करेंगे, ठीक है, option length को समझ रहेंगे, और इसके बाद आप यहां पर फिल करेंगे, नेस्ट क्या था वही, select the appropriate synonym, synonym आपको बताल, alteration, alteration का मतब होता है क्या भी, बदलाव, बदलाव का जो साइनु होता है, वो होता है, modification, ठीक है, modification, चलिए, एक और यहां पर देखते हैं, फटा-फट, एंटो जो पूछा गया था, numerous, numerous का मतब क्या होता है, बहुत के मातरा मे ठीक है, numerous का मतब होता है, बहुत के मातरा में, और इसका opposite पुछा गया है, एंटो opposite, असकार सो जागा इसका, second number option, इसकी कम, या जिसको कहते है, थोरा, ठीक है, चलिए, एक और यहां पर question देखते है, synonym से related, जो की पुछा गया था, पिश्ली बार, complicated, complicated का synonym क्या होगा, complex, ठीक है, अब आते हैं यहां पर filler, देखें जी filler किस्तर का filler पुछे जाते है, बहुत, simple ही होता है, बट वो sentence और बरे होते हैं, तो आप घवरा जाएंगे, घवराने की ज़रूत नहीं, चीजे को समझे, जब sentence परेंगे तो बस पहले लान में ही चीजे समझ में जाएंगे, अब यहां पर बात सब चीज और अश्श्टराउनिंट की बात हो रही है, और exploration की बात हो रही है, खामेस बात बिल्कुल नहीं भाई, जीव सी बात नहीं है, एक Curiosity की बात हो रही है, अश्पेस में कोई بही चीज अगर खोज होता है, एक Extraordinary चीज होता है, ठीक है, चिली, at school अब देखिए संटेंस अब हैं यहां पर यूवा अट स्कूल की बात कहते हैं यह पास्ट में तो फ़र्ष वाला जो यहां पे clause वह कभी भी क्या होगा present पे फिरेंगर होगा हम में क्या करना Łotay डिड्यू करना होगा ठीक है चीव कर देख लेते हैं प्ड़ा फड़े का अन्टोनीम है गया है इसको साइट का मतलब Whgi करना ठीक है साल्ट्र को टोड़ देना मनुबल मनोबल को को क्या करना तोड़ तो manuval का तोड़ देना का मतलब क्या होगा आपको अगर manuval कोई तोड़ता है आपको हतास या दिसकरेज करता है उसका opposite होगा encourage करना ठीक है first number option होगा चले आगे सवाल पर देखते हैं फिर से आगे हैं आगे sentence improvement वाला question देख लेते हैं if you are ever in chanay you come and see me तो देखिए यहां पर कौन सा ओप्सन होंगे come and see me, come see me, no improvement, you came and see me ऐसा नहीं था, देखिए if you are ever in chanay जब कभी भी तुम chanay में होगे, ठीक है, बात हो रहा है simple present की बात है, come and see me होगा है, ठीक है, second number option होगा you तो आएगा नहीं, ठीक है, चली अब यहां पर ग्रामेटिकल आपको सुधाना है क्या हो सकता है जैसे ही फर्स्ट संटेम्स देखे मेनी यह दिखिया तब इसके साथ जो नाउन होगा एंड व्क वोगा दोनों क्या वह स्गुलर्ण भूगाए ठीक है तो यहां पर गर्ष जो है यह तो नाउन जो है आपका travelled जो मैं ठीक है यह तो कार्थ है लेक्न यहजो अगैंने यह पेर हमें क्या करना था वह करना तह कुंछ आपका यह सही होता ठीक हैं तो गया अगैंध कुछ important जो question last year में आय थे, जो pattern पे आय थे, उस pattern को सिर्फ आपको दिखाना था